तुम लिखेगी कि नहीं लिखेगी किस लिए था कावटा था लिखने में चलो लिखो जल्दी लिखना होगा बेटा तु सोच लो अभी गेट से बाहर निकालेंगे चाहे हम ही चल जाएंगे बाहर तुमको लिखना है कि नहीं लिखना है तुम लिखके दिखा दो तो एक लिखके दिखा दो तो अच्छा से कितना सुन्दर मेरा बाबु लिखती है तुमको इधर भी लिखों अच्छा से लिखो बड़ा थोड़ा यह चोटा था इधर निकालना की था चलो निकालो बड़े लिखो तुमको नहीं करना प्राय नहीं करना है थोड़ा से लिखने में थक जाती है ठीक है आने जा रहे हैं तुम रहों मत पढ़ाई करें तुमकेले रोवत बड़े हैं चले जाएं चले जाएं नहीं जाएं नहीं जाएं नहीं जाएं तुमकेले लिखो क्या सोच रही थी? कि मैं पढ़ाई करू कि ना करू यह सोच रही थी तुम आराम से हैं तो तुम सोच के क्या decision लिख पढ़ाई करना है या नहीं करना? तो सोच रही थी कि पढ़ाई करना है या नहीं करना है तो क्या decision लिख करना चाहती है कि नहीं पहले यह बता दो सोच रही थी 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 मैं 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 इतना लिखू तो अभी एक ही पेज लिखी हो ने एक पेज और लिख लो छोड़ देंगे कर दो है कर दो है काची मिला था मुझे काची मिला था वो इसकूल में मैं देगी उसमें अभी कोई काम ने करना है हुँआ वालने छोटा वला मुझे मिला था छोटावला कोई कहां जानना था? कहां जानना था? कागज जो मैं आपको दिकाई थी कर ले वालोब यू ममा बला जो कागज था कागज तो हम नहीं देखे कागज जो मैं खूल के उसको नहीं दिखा रही थी कब दिखाई थी? तुम्हारा बहाना हमको समझ में आ रहे हैं तुम्हां से जो भागना चाह रही है अच्छा दिखाओ अंदर रखी है कागज पापा बता रहे थी सोने समय सोने समय पापा बता रहे थी काग जाना वाँ काड तु काड का क्या करेगी तुम पापा बता रहे कि कर जाना है कहा जाना है कर तुमको पढ़ाई करते करते काड का याद आ गया कि कर कहा जाना है गिरी परवेस में जाना है कर तु कर जाना है पंद्रा माई दिन सोंबार पाँच बजे सामको प्रिति भोजे सुभा में आट बजे पूजा है तो तुमको ये चीज जूड़ना था मतलब पढ़ते पढ़ते में तुम तो कल जाएंगे यहां पर अचा कल नहीं पढ़ाएंगे कल जाएंगे तो कल नहीं पढ़ाएंगे ठीक है तो अभी पढ़ाए करो वो एड्रेस लिखावा है चलो रखो रखो क्या चे जिए हाँ बेटा मेरा बहुत सुंदर लिख रही है मेरा बेटा हाँ बेटा देंगे आप लिखो अच्छे से स्पलिंग याद करके 11 का स्पलिंग बोलो तो इधर देखके आप लिखो अच्छा देखरा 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 क्या हुआ 11 लास्ट में बोलना है आई अलेवन चलो ठीक है गोड़ गड़ बाई तो फ्रेंट देख लीजिए नित्या क्या की है कितना मुस्किल से से पढ़ाया जाता है तो हमारे चैनल को प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बाब बाई